नमस्कार, शाम के 4 बज चुके हैं, आप देख रहे हैं aaj tak. मैं हूं आपके साथ चित्रा त्रिपाठी। अब से थोड़ी देर पहले कोलकाता के ब्रिगेड मैदान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बहुत बड़ी रैली को संबोधित किया। जो बड़ी बातें उनकी ओर से कही गई हैं, जल्दी से उस पर नजर डाल देते हैं। आपको बताते चले, खेला खत्म होने की बात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आए। सीधे ममता बनर्जी पर ताबड़तोड़ हमले करते हुए आज कई नारे भी उनकी ओर से लगाए गए। उनकी ओर से कहा गया, चुपचाप कमल छाप, जोर से छाप टीएमसी साफ, और यह भी कहा कि लोकसभा में टीएमसी हाफ और इस बार पूरी तरह से साफ। भारी भीड़ की ओर इशारा करते हुए यह भी कहा कि ये जो शंखनाद है यकीनन इसका असर दिखेगा और बीजेपी की यहां पर सरकार बनेगी। आसोल परिवर्तन यानी कि असल परिवर्तन का नारा भी बुलंद करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आए। फिलहाल आपको तस्वीरें भी दिखा रहे हैं हम। mithun chakraborty आज पीएम मोदी की इस रैली के ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी में इसी मंच पर शामिल हो गए और उसके बाद इसी मंच से खूब तारीफ करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी mithun chakraborty का नजर आए। खेला होबे को लेकर जो नारा टीएमसी की ओर से बार बार बुलंद किया जा रहा है कि ये बार तो खेला होबे, उसको लेकर ममता बनर्जी पर कैसे किया है पीएम ने तंज और कहा कि इस बार तो खेला खत्म हो जाबे। क्या कुछ कहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, सुनिए।
आजकल तो हमारे विरोधी भी कहते हैं कि मैं दोस्तों के लिए काम करता हूं। हमें कहा जाता है कि मोदी अपने दोस्तों के लिए काम करता है। हम सब जानते हैं, बचपन में हम जहां पले बड़े होते हैं, जिनके बीच में खेले होते हैं, जिनके साथ पढ़े होते हैं, वो हमारे पक्के दोस्त होते हैं, जीवन भर के पक्के दोस्त होते हैं। मैं भी गरीबी में पला बढ़ा और इसलिए उनका दुख दर्द क्या है, चाहे वो हिंदुस्तान के किसी भी कोने में क्यों ना हो, क्योंकि वो मेरे दोस्त हैं, मैं उसे भली भांति अनुभव कर सकता हूं। मुझे इसके लिए किताब नहीं पढ़नी पड़ती है, न कोई वीडियो देखना पड़ता है, न कोई तस्वीर देखनी पड़ती है, क्योंकि मैं इसे अनुभव करता हूं। और इसलिए मैं दोस्तों के लिए काम करता हूं और मैं दोस्तों के लिए ही काम करूंगा।
भाइयों बहनों, मैं बंगाल के अपने दोस्तों के लिए काम कर रहा हूं। मैंने अपने दोस्तों को बंगाल में लगभग 90 लाख गैस कनेक्शन दिए हैं। मैंने अंधेरे में जी रहे अपने बंगाल के 7 लाख से अधिक दोस्तों को मुफ्त बिजली कनेक्शन दिया है। मैंने अपने दोस्तों के लिए बंगाल में 60 लाख से ज्यादा शौचालय, इज्जत घर बनवाए हैं। मैंने अपने दोस्तों के लिए बंगाल में 32 लाख से अधिक पक्के घर स्वीकृत किए हैं। दलित हो, पिछड़े हो, पीड़ित हो, शोषित हो, वंचित हो, सभी दोस्तों को इन योजनाओं का लाभ मिला है। आजादी के इन 75 वर्षों में बंगाल ने जो खोया है, बंगाल से जो छीना गया है, वो मुझसे ज्यादा आप लोग ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं। आज हम इस संकल्प के साथ भी आपके सामने आए हैं कि जो भी बंगाल से छीना गया है, भाइयों बहनों मेरे शब्द लिख रखिए, जो भी बंगाल से छीना गया है उसे वापस लौटाएंगे। आज जब भारत अपनी आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है, तो बंगाल एक नई ऊर्जा, एक नए संकल्प के साथ आगे बढ़ेगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप सुन रहे थे। एक तरफ वहां पर बीजेपी की उपलब्धियां गिनवाते हुए कि सरकार की ओर से कौन कौन से बड़े काम किए गए हैं पश्चिम बंगाल के लोगों के लिए और खासतौर से केंद्र की कौन सी वो योजनाएं रही जिसका सीधा फायदा पश्चिम बंगाल के लोगों को मिला है। तो वहीं दूसरी तरफ किसानों के मुद्दे पर टीएमसी पर निशाना साधते हुए कि दरअसल हम जो पैसा भेजते हैं वो सीधे खाते में नहीं जाता किसानों के, और इसका दर्द हमें है क्योंकि बार बार राज्य सरकार रोड़ा बन जाती है। फिलहाल ये दो अलग अलग तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। आपको बताते चले, एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 7 लाख से ज्यादा लोगों की मौजूदगी में कोलकाता के परेड ग्राउंड में लंबी चौड़ी रैली करी और बड़ा भाषण देकर सीधे सीधे टीएमसी पर निशाना साधा। उनके निशाने पर कांग्रेस और लेफ्ट दल भी रहे। तो वहीं दूसरी तरफ आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, ममता बनर्जी आज सिलीगुड़ी में मौजूद हैं और वहां पर गैस सिलेंडर के बढ़े हुए दामों को लेकर उन्होंने सीधे सीधे केंद्र सरकार पर निशाना साधा और यह कहा, पीएम मोदी मेरे साथ आमने सामने बहस करें, पेट्रोल डीजल के बढ़े दाम पर जवाब दें प्रधानमंत्री।
तो ये गहमा गहमी भरा आज का रविवार पूरे के पूरे पश्चिम बंगाल में, जहां पर इसी बात की चर्चा हो रही है। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली तो वहीं दूसरी तरफ ममता बनर्जी का सीधे सीधे पीएम पर निशाना। लेकिन आसोल परिवर्तन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल के लोगों से और क्या कुछ कहा है इस रैली के जरिए, सुनिए।
आशोल परिवर्तन का मतलब, आशोल परिवर्तन का मतलब ऐसा बंगाल जहां युवाओं को शिक्षा और रोजगार के पर्याप्त अवसर मिले। आशोल परिवर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां लोगों को पलायन करने पर मजबूर न होना पड़े। आशोल परिवर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां व्यापार और कारोबार फले फूले, जहां ज्यादा से ज्यादा निवेश आए। आशोल परिवर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां 21वीं सदी का आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर हो। आशोल परिवर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां गरीब से गरीब को भी आगे बढ़ने का पूरा अवसर मिले। आशोल परिवर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां हर क्षेत्र, हर वर्ग की विकास में बराबर की भागीदारी होगी। उत्तर बंगाल हो या दक्षिण बंगाल हो, पश्चिमांचल हो या जंगल महल, आदिवासी हो या दलित, पिछड़े हो, वंचित हो, शोषित हो या हमारे शरणार्थी भाई बहन, सभी पर एक बराबर ध्यान दिया जाएगा। जहां सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास शासन का मंत्र होगा। जहां उन्नयन सबका होगा, तुष्टीकरण किसी का नहीं। जहां घुसपैठ को रोका जाएगा, घुसपैठियों को रोका जाएगा।
मैं बंगाल को भरोसा दिलाने के लिए आया हूं कि यहां पर आसोल परिवर्तन होगा और उसके बाद बंगाल विकास की राह पर तेजी से आगे बढ़ेगा और इसके लिए अगले 5 साल बेहद महत्वपूर्ण है। हालांकि आगे के 25 सालों का भी जिक्र करते हुए पीएम मोदी अपने भाषण में नजर आए, लेकिन उन्होंने कहा कि आज से अगले 5 साल काफी ज्यादा अहम है, इसीलिए आप हमारी पार्टी को वोट दीजिए। ये रही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात। लेकिन सिलीगुड़ी में ममता बनर्जी अलग ही वहां पर आपको बता दें, एक तरफ केंद्र सरकार की तमाम योजनाओं पर निशाना साधती हुई वो नजर आई, तो वहीं दूसरी तरफ खेला होबे को लेकर भी पीएम पर तंज कसा। इंद्रजीत कुंडू हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ। इंद्रजीत, सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोलकाता के इस मैदान में हुई इस भव्य रैली का जिक्र, सीधे निशाना साधते हुए रैली खत्म हो चुकी है, आगे का क्या कार्यक्रम है और लोगों की प्रतिक्रिया किस तरह से देखने को मिली है पीएम नरेंद्र मोदी की इस रैली के खत्म होने के बाद?
जी हाँ चित्रा, रैली खत्म हो चुकी है। अब कुछ ही क्षण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने चौपर लेके फिर से वापस एयरपोर्ट निकल जाएंगे। लेकिन बहुत ही खास एक रैली आज हमें देखने को मिला है, क्योंकि हम बार बार ये कह रहे हैं कि ब्रिगेड परेड की रैली हर बार खास होती है। हर एक पॉलिटिकल पार्टी यही कोशिश करती है कि अपना शक्ति प्रदर्शन करे ब्रिगेड में समावेश करके, क्योंकि ब्रिगेड परेड का ऐसा एक ग्राउंड है, एक बहुत ही विशाल ग्राउंड है और उसको भर पाना ही एक चैलेंज होता है हर एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए।
बिल्कुल।
कुछ दिन पहले हमने देखा कि वामपंथी दल और कांग्रेस के जो संयुक्त मोर्चा है, उन्होंने ये चैलेंज लिया था कि वो ब्रिगेड भर के दिखाएंगे, और आज बीजेपी के लिए भी यही चैलेंज था और हम कह सकते हैं कि बीजेपी ने इस चैलेंज पर खरा उतरा है, क्योंकि पिछली बार जब 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी ग्राउंड पर रैली की थी, तब जो मैदान है उसको घेर दिया गया था। तब शायद बीजेपी में कॉन्फिडेंस कम था कि वो इसको भर पाएंगे, लेकिन इस बार अगर आप देखें बस भर भर के, और मेरे पीछे हम दिखाना चाहेंगे एक से बढ़कर एक बस अभी निकल रही है और ऐसे कई सारे बसेस हैं जिसमें अभी भी लोग बैठे हुए हैं। ये बस देख सकते हैं, मैं कैमरा पर्सन को दिखाऊंगा, इस बस में अभी भी बीजेपी के समर्थक बैठे हुए हैं और ये लोग मैदान के अंदर घुस नहीं पाए। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी भारी तादाद में इस बार लोगों को लाया गया है जिलों से, नॉर्थ बंगाल से, उत्तरी बंगाल से ट्रेन में भर भर के लोगों को लाया गया है और उसके साथ साथ दक्षिण बंगाल के बहुत सारे जिले, कोलकाता के आसपास के जिले।
बिल्कुल, और पूरा का पूरा मैदान किस तरह से खचाखच भरा हुआ था वो तस्वीरें भी पूरा देश देख रहा था। इंद्रजीत, अगला सवाल, खेला होबे जो सबसे ज्यादा इस वक्त पश्चिम बंगाल में प्रचलित शब्द के तौर पर देखा जा रहा है, कहीं डीजे पर खेला होबे को लेकर डांस भी देखने को मिल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ अब इंद्रजीत, मैं सीधे आपसे ये पूछना चाहूंगी, खेला होबे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सीधे सीधे ममता बनर्जी पर तंज कसा और ये कहा कि खेला तो आपने खेला ही है, चाहे भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, तोलाबाजी का मुद्दा हो, तमाम मुद्दे गिनाते हुए वो नजर आए और सीधे सीधे दीदी पर हमला।
बिल्कुल
ग्राउंड पर प्रधानमंत्री की रैली और उसमें बहुत सारी अहम बातें। यहाँ पर तमाम लोग जो आए थे, क्या ब्रिगेड ग्राउंड में आप लोग सुन पाए पीएम ने क्या कहा है?
बिल्कुल सुन पाए। पीएम जो बोल रहे थे ना कि यहाँ पे जो जिस तरह से बंगाल पिछड़ता जा रहा है और उसको उसमें परिवर्तन लाने के लिए हमें यहाँ पे कमल खिलाना होगा और बीजेपी को पूरे बहुमत से यहाँ पे लाना होगा।
आप लोग कहाँ से हैं?
हम लोग यहीं डलहौसी से ही हैं, मेन कोलकाता से।
दिल्ली कहाँ से हैं?
कि बिल्कुल यही
दूर दूर से लोग आए। आप लोग कहाँ से आए? बहुत भीड़ भी थी।
हावड़ा ग्रामीण से।
हावड़ा ग्रामीण से आए। यहाँ भीड़ में दिक्कत हुई?
हाँ, थोड़ी बहुत है, थोड़ी बहुत दिक्कत हुई।
भीड़ बहुत ज्यादा थी, बहुत लोग आए थे इसीलिए शायद। यहाँ पर रोजगार की भी बात कर रहे हैं पीएम। आप लोगों को भरोसा हो रहा है कि इस बार जीत होगी बीजेपी?
एकदम 100%। जय जय श्री राम।
इस बार एकदम पूरा 200 पार और नौजवान के लिए मोदी जी बहुत सारा रोजगार का योजना आने वाला है, उसके लिए हम पूरा तैयार हैं।
अच्छा, mithun chakraborty को लेकर क्या है? mithun chakraborty आए बीजेपी में, कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा। mithun chakraborty मतलब जो बोला था सोनार बांग्ला बनाने को, पिक्चर भी किया था, उसी के सिलसिले में हम लोग चल रहा है। तो हमारा सोनार बांग्ला होने ही है, होने ही है, होने ही है। मोदी जी आ गया है, सोनार बांग्ला हमारा शुरू हो गया है।
हो गया।
आदमी लोग आया है, जितना कार्यकर्ता आया है, जितना पब्लिक आया है, पश्चिम बंगाल का जितना मैंने क्या बोलेगा, छोटा से लेके बड़ा तक सब आदमी आया है, एक साथ भी आया है। तो हम लोग का बांग्ला बना गया।
2 मई दीदी गई, उसके बाद जय
2 मई दीदी गई। हम बोल रहे हैं कि जो पश्चिम बंगाल के विकास के लिए नरेंद्र मोदी जी का सरकार होना जरूरी है।
सोनार बांग्ला।
सोनार बांग्ला।
2 मई दीदी गई, सोनार बांग्ला।
सोनार बांग्ला।
तो ये इन लोगों का उत्साह कुछ इस तरीके का कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर अगर आए हैं तो अब इन्हें जीत से कोई रोक नहीं सकता। ये कार्यकर्ताओं का मानना है, कार्यकर्ताओं की सोच है, क्योंकि जन सैलाब आपको पूरे ब्रिगेड ग्राउंड में नजर आएगा। कैमरा पर्सन सैयद मोहसिन के साथ श्वेता सिंह, कोलकाता, aaj tak.
कोलकाता से श्वेता सिंह की आप इस रिपोर्ट को देख रहे थे और ये देखिए आपको दिखा रहे हैं किस तरह से पूरा का पूरा ग्राउंड भरा हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बेहद जोशीला भाषण देकर अपने कार्यकर्ताओं को, वहां के लोगों का दिल जीतने की कोशिश की। जिस पार्टी ने 2016 में 3 सीटें जीती थी वो इस बार 200 पार के नारे बुलंद कर रही है। इन्हीं तस्वीरों के साथ एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे, फौरन लौटते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर पर aaj tak की नजर लगातार बनी हुई है, कहीं जाएगा।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।